हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों वीडियो को शेयर कर दो। जी हाँ, आज है तेरह दिसंबर। अभी अभी पाँच मिनट पहले दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट लेकर आ चुका हूँ। जी हाँ दोस्तों, UP NHM नर्स भर्ती 2022। दोस्तों UP NHM की तरफ से सत्रह हज़ार दो सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती निकाली गई थी, जिसके लिए दोस्तों आपको बता दें लास्ट डेट यहाँ पे 12 दिसंबर रात को 12 बजे तक रखी गई थी। जस्ट दोस्तों इसके यहाँ पे जो है लगभग 12 घंटे के बाद ही आप लोगों का दोस्तों यहाँ पे देखिए एक अपडेट आ चुका है। Static Mock Test Link यहाँ पे आ चुका है। ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। मात्र 12 घंटे के अंदर दोस्तों ये अपडेट आ चुका है। आज रात को 12 बजे तक आपने फॉर्म को फिल किया था, क्योंकि 12 दिसंबर रात को 12 बजे तक दोस्तों आपकी यहाँ पे लास्ट डेट थी। क्लियर है? तो इसमें nursing staff nurse and pharmacist lab technician चारों के लिए दोस्तों आप लोग देख सकते हैं तेरह दिसंबर Static Mock Link जो है आ चुका है। क्लियर है? तो मॉक टेस्ट का जो लिंक है दोस्तों ये आप लोगों का एक्टिवेट हो चुका है, आप लोग इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। और सबसे अच्छी अपडेट क्या है कि anm के लिए अपडेट है दोस्तों। anm में जो आपके नॉन टेक्निकल है, जीके, मैथ, रीजनिंग, ये भी दोस्तों क्वेश्चन आएंगे, मैं पहले आपको बोल दे रहा हूँ। क्लियर दोस्तों? तो चलिए आपको लेके चलते हैं UP NHM की वेबसाइट पर। इसमें दोस्तों Static Mock Link के बारे में अलग से हम जानकारी देंगे, कैसे आपको प्रैक्टिस करना है, कैसे आप लोगों का एग्जाम होगा, जब आप लोगों को ऑनलाइन एग्जाम होगा तो किस तरह से आपको दिशा निर्देश पढ़ना है और किस टॉपिक से किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे, इसकी भी जानकारी हम आपको अलग वीडियो में देंगे। तो चलिए दोस्तों अभी इस वीडियो में बात करेंगे मॉक टेस्ट लिंक के बारे में। क्लियर? तो चलिए वेबसाइट पे चलते हैं। दोस्तों आपको बता दें पल पल की अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। बिल्कुल अभी अभी पाँच मिनट पहले दोस्तों यह अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ। क्लियर? तो चलिए वेबसाइट पर जल्दी से चलते हैं। देखिए दोस्तों UP NHM का जो है ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुका है। इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है दोस्तों, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग जो है इस पेज पर आ सकते हो। इस पेज पर आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे टाइम देख लो, मंगलवार तेरह दिसंबर 2022 टाइम दिया गया है। National health mission, department of health and family welfare, government of UP, UP NHM का दोस्तों वेबसाइट है। और अभी अभी दोस्तों पाँच मिनट पहले आप सभी लोगों के लिए अपडेट आ चुका है, जिसमें देखिए staff nurse पद के लिए Static Mock Link यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है तेरह दिसंबर 2022। फार्मासिस्ट के लिए Static Mock Link यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है और लैब टेक्नीशियन के लिए Static Mock Link यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है और anm पद के लिए Static Mock Link यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। बहुत ही जल्दी आपका एग्जाम होगा। एग्जाम डेट के बारे में हमने आपको पहले ही जानकारी दे दी है।
और आप लोगों की दोस्तों Nursing India यूट्यूब चैनल पर तैयारी कराई जा रही है, आप लोग उसे सब्सक्राइब कर लो क्योंकि फिर आपको मौका नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे फोर पोजीशन है, तो हम सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों anm के लिए। तो इस लिंक पर आप लोगों को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे नया पेज ओपन हो जाएगा। और मोबाइल से मैं वीडियो बना रहा हूँ, ज़रूरत पड़ेगी तो मैं अपने पीसी लैपटॉप में दोस्तों आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा, उसके लिए अलग से वीडियो आएगी। बाकी मैं आपको सारी जानकारी दूंगा। क्लियर है? हमारे इस यूट्यूब चैनल Job India पर आप लोग टेंशन मत लो। जब आप लोग कंप्यूटर पे, क्योंकि आप लोगों का दोस्तों नंबर वन ऑनलाइन एग्जाम होगा, जी हाँ, जनवरी में दोस्तों आपका एग्जाम होगा। तो जब आप लोगों को ऑनलाइन एग्जाम होगा तो कंप्यूटर पर दोस्तों आप लोगों का एग्जाम होगा, तो वहाँ पे इस तरह से एक ऑप्शन शो करेगा, आपका इमेज यहाँ पे शो होगा। ठीक है, जैसे आपका नाम है कल्पना, तो यहाँ पे आपका जो है इमेज शो होगा, आपका फोटो होगा, यहाँ पे आपका नाम होगा कल्पना। क्लियर है? जी हाँ, ये प्रैक्टिस के लिए है। और आपका दोस्तों सिस्टम कोड होगा, यहाँ पे आपका सिस्टम नेम होगा C zero ninety one, C C zero eighty five, क्योंकि आप लोगों को ऑनलाइन एग्जाम होगा। तो जब आप लोग सेंटर पे जाओगे, हॉल पे जाओगे, तो वहाँ जो आप लोगों का कंप्यूटर लैब होगा जहाँ पे आपका एग्जाम होगा, तो जब आप लोग अपने सीट पर जाओगे तो वहाँ पे सीट पे दोस्तों सिस्टम नेम होगा आपके कंप्यूटर पर, और इस तरह से आपका फोटो यहाँ पे लगा होगा, आपका नाम होगा। और फिर दोस्तों आप लोगों के यहाँ पे लॉगिन आईडी होगा, यहाँ पे जो आपका यूजर आईडी होगा या आपका रोल नंबर हो सकता है। और यहाँ पे नीचे आप लोगों को क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, डीओबी डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है। और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद दोस्तों साइन इन करना है। वहाँ पे जो आ, जो वहाँ पे लगे होंगे जो टीम मेंबर, वो आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। अगर आप लोग नहीं कर पाओगे कंप्यूटर पे, बाई चांस आप लोग टाइपिंग नहीं कर पा रहे हो, डेट ऑफ बर्थ नहीं डाल पाओगे, तो वे लोग खुद आपका डाल देंगे डेट ऑफ बर्थ। लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है, आराम से पेपर देना, ऑनलाइन एग्जाम होगा। फिर देखिए दोस्तों आपको साइन इन करना है। चलिए हम लोग साइन इन कर लेते हैं। तो जैसे आप लोग साइन इन करोगे, है ना, तो साइन इन करने के बाद देखिए यहाँ पे इस तरह से पेज शो होगा। तो दिशा निर्देश यहाँ पे दिया गया है, इंस्ट्रक्शन से दिया गया है। अब यहाँ पे लैंग्वेज है इंग्लिश, अगर आप लोग हिंदी में चेक करना चाहते हो तो आप लोग हिंदी में यहाँ पे इसके जो दिशा निर्देश है दोस्तों पढ़ सकते हो। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि कृपया निम्नलिखित निर्देशों को ध्यान से पढ़ें, सभी प्रश्नों को हल करने के लिए आपको 120 मिनट का समय दिया जाएगा। क्लियर है? आपके कंप्यूटर विंडो पर टाइमिंग यहाँ पे दिया रहेगा इस साइड में। क्लियर है? जी हाँ, 120 मिनट का दोस्तों उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। जैसे आप लोगों का एग्जाम होगा वो आप लोग देख लेना भाई। इसके बाद एक नंबर थर्ड, स्क्रीन के दाहिने कोने पर प्रश्न पैलेट, प्रश्न प्रश्न ये आप लोग देख लेना, इस तरह से शो होगा। मैं क्या करूंगा कि मैं अपने लैपटॉप में दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पे मॉक टेस्ट के बारे में बता दूंगा, कैसे कैसे आप लोगों का वहाँ पे एग्जाम होगा, कैसे आपको एग्जाम देना है, मैं अलग वीडियो बना दूंगा। अभी मोबाइल में ठीक नहीं बैठेगा, इसलिए मैं दोस्तों कंप्यूटर पे या लैपटॉप के थ्रू आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। स्पेशल वीडियो उसके लिए आएगी, आप लोग वेट करिए, है ना। अभी इस तरह से आप लोगों को देख लेना है।
इसको आप लोगों को पढ़ लेना है। विकल्पी प्रकार के प्रश्न होंगे, क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों टाइप के होंगे। अब यहाँ पे आप लोग देख लेना। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। जैसे आप लोग नेक्स्ट करोगे तो देखिएगा दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जिस लैंग्वेज में आप लोग एग्जाम देना चाहते हो बस वही लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे अगर आप लोग हिंदी लैंग्वेज में एग्जाम देना चाहते हो तो आपको यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करना है। अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज में दोस्तों एग्जाम देना है तो आपको इंग्लिश लैंग्वेज यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो चलिए हिंदी कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, इसको आप लोगों को दिशा निर्देश पढ़ना है। और दिशा निर्देश पढ़ने के बाद I am ready इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप लोगों का क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा और आप लोग अच्छे से क्वेश्चन करिएगा। अब यहाँ पे बात करेंगे किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। एक मिनट, तो जैसे यहाँ पे आप लोग क्या पढ़ोगे, दिशा निर्देश यहाँ पे पढ़ लोगे। यहाँ पे दिशा निर्देश आप लोग पढ़ने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। जैसे आप लोग नेक्स्ट करोगे तो इस तरह से दोस्तों एक यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। देखिए आप लोगों का ऊपर इंपॉर्टेंट अपडेट दिया गया है और यहाँ पे दोस्तों प्रश्न पत्र में किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे हम बात करें anm के लिए, इसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है, है ना। तो यहाँ पे देखिए आपका सिलेबस दिया गया और बोला गया है किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे। नंबर वन बात करेंगे दोस्तों तो स्वास्थ्य के निर्धारक और भारत में समुदाय की समुदायों की स्वास्थ्य समस्याओं का अवलोकन, S C S C, P S C, C S C और जिला अस्पताल का संगठन, इससे दोस्तों आठ क्वेश्चन आएंगे। क्लियर है। तो आपके anm, आपके anm के जो टेक्निकल है उससे आठ आठ क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं anm एफ एच डब्ल्यू की भूमिका और उत्तरदायित्व तथा anm के लिए आचार संहिता, परामर्शदाता के रूप में anm की भूमिका, इससे दोस्तों आठ क्वेश्चन आएंगे। बाकी मैं एक स्पेशल वीडियो लेकर आने वाला हूं anm के लिए। anm का फुल सिलेबस लेकर आऊँगा और बताऊंगा कि आप लोगों के किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे, क्लियर है, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, इन सभी की जानकारी anm के लिए अलग से वीडियो आएगी, नर्सिंग की अलग से वीडियो आएगी, फार्मासिस्ट की अलग से वीडियो आएगी और लैब टेक्नीशियन की दोस्तों अलग से वीडियो आएगी। ये आप लोगों का दोस्तों असेसमेंट एग्जामिनेशन सेंटर्स की डिटेल्स यहाँ पे देख लो भाई। इसके बाद आप लोग नीचे आइएगा तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट anm के लिए अपडेट है कि देखिए तर्क शक्ति, समान अभिक्षमता, यानी कि दोस्तों रीजनिंग से भी क्वेश्चन आएंगे और इसके बाद तर्क शक्ति से यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे, समान ज्ञान जीके से भी यहाँ पे पाँच पाँच क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आपको मैं बता दूं अस्सी क्वेश्चन आपके anm से आएंगे, anm से अस्सी क्वेश्चन आएंगे, अस्सी नंबर का होगा। क्लियर है। कुल यहाँ पे दोस्तों दस टॉपिक हैं, हर टॉपिक से आठ क्वेश्चन आएंगे। बाकी आप लोगों का चार और टॉपिक है, जीके, मैथ और जीके, मैथ, रीजनिंग और आपका जो है दोस्तों जीके के साथ करंट अफेयर्स और आपका जो है एक और दोस्तों हो जाएगा Basic computer knowledge, basic computer knowledge BCN, basic computer knowledge से पाँच क्वेश्चन आएंगे, जीके से पाँच क्वेश्चन आएंगे, मैथ से पाँच क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग से पाँच क्वेश्चन आएंगे, तो बीस क्वेश्चन ये हो जाएगा। यानी अस्सी क्वेश्चन आपके टेक्निकल से आएंगे और बीस क्वेश्चन नॉन टेक्निकल से आएंगे। तो एनओ वाले आप लोग अच्छे से देख लो, एनएम वालों को बता दें एनएम में जीके मैथ रीजनिंग कंप्यूटर से क्वेश्चन आएंगे। क्लियर है? तैयारी आप लोगों की स्टार्ट हो चुकी है। Nursing India को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। बाकी चलिए हम लोग बैक जाते हैं, बैक चलते हैं और अब हम बात करेंगे दोस्तों staff nurse के लिए। बिल्कुल सेम तरीके से आप लोगों को फॉलो करना है। staff nurse पद के लिए Static Mock लिंक यहाँ पे है, आ चुका है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, वहाँ पे क्लिक करके आप लोग पेज पे आइए, अपडेट ले लो। यहाँ पर भी आप लोगों को लॉगिन करना है, बाकी मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। सेम तरीके से सभी को फॉलो करना है, कोई भी यहाँ पे चेंज आपको नहीं करना है। चारों पोजीशन के लिए हम बात कर रहे हैं, सब कुछ यहाँ पे सिलेबस चारों पोजीशन का यहाँ पे सेम है। जो नॉन टेक्निकल है ये बिल्कुल सेम है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, तो क्या करना है आपको, आपको यहाँ पे देखिए आपके टॉपिक वाइज जो है सिलेबस आ चुका है, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे इसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे देखिए हिंदी में भी आ चुका है, मिडवाइफरी और प्रसूति नर्सिंग से आठ क्वेश्चन आएंगे, सामुदायिक स्वास्थ्य नर्सिंग से आठ क्वेश्चन, नर्सिंग का मौलिक से आठ क्वेश्चन, मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग से आठ क्वेश्चन, स्वास्थ्य शिक्षा और संचार कौशल और पर्यावरण स्वच्छता से आठ क्वेश्चन, पोषण से आठ क्वेश्चन। बाकी आप लोगों का देखिए तर्कशक्ति, रीजनिंग, जीके, मैथ और कंप्यूटर से पाँच पाँच क्वेश्चन आएंगे। क्लियर है? जी हाँ। बाकी इसे भी आप लोग पढ़ लेना और जिस लैंग्वेज में आप लोग एग्जाम देना चाहते हो उसे आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। हिंदी में तो हिंदी आप लोग सेलेक्ट करके यहाँ पे दिशा निर्देश आप लोग पढ़ लो, है ना दोस्तों, दिशा निर्देश आप लोग पढ़ लो। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, I am ready वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। ये आप लोगों का प्रैक्टिस के लिए बताया गया है। वहाँ पे जब आप लोगों का कंप्यूटर पे एग्जाम होगा इसी तरीके से आपको मेथड दोस्तों फॉलो करना है। क्लियर? जी हाँ। बाकी इसी तरीके से आप लोग फार्मासिस्ट का देख लो, लैब टेक्नीशियन का देख लो और इस तरह से आप लोगों को देखना है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे आपके सेक्शन दिए गए हैं। सेक्शन वन में जो है आपके नर्सिंग के सिलेबस दिए गए हैं, ये आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद जो है सेक्शन टू में जब आप लोग जाओगे तो यहाँ पे जीके मैथ रीजनिंग होगा। सेक्शन टू जनरल में आपको जाना है तो यहाँ पे आप लोगों का दोस्तों आप लोग सबसे पहले सेक्शन वन करना है और सेक्शन वन करने के बाद दोस्तों सेक्शन टू में आपको जाना है। क्लियर है? और सेक्शन टू जनरल में दोस्तों आपके जीके मैथ रीजनिंग और कंप्यूटर के क्वेश्चन आएंगे और ये आपको एग्जांपल के तौर पे इस तरह से आपको क्वेश्चन होगा। मैं कंप्यूटर पर या लैपटॉप में एक अच्छे से वीडियो बना दूंगा आप सभी लोगों के लिए और यहाँ पे आपकी टाइमिंग चलेगी। तो एन वाले भी इस तरह से देख लो आप लोगों का दोस्तों, जो जहाँ पे आप लोग कंप्यूटर पे देने जाओगे एग्जाम ऑनलाइन, इस तरह से आपका विंडो यहाँ पे शो होगा और आप लोग एग्जाम दे सकते हो। अगर आप लोग पहली बार एग्जाम देने जा रहे हो तो आप लोग दोस्तों इसे प्रैक्टिस कर लेना किसी लैपटॉप में या किसी कंप्यूटर पर। क्लियर है? एक या दो दिन आप लोग प्रैक्टिस कर लेना, आप लोगों का दोस्तों प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छे से।
तो इस तरह से आप लोगों को यहाँ पे दोस्तों एग्जाम देना है, प्रैक्टिस आप लोग कर लो। बाकी दोस्तों जो भी यहाँ पे नई अपडेट आएगी सबसे पहले आपको इस चैनल पर Job India पर अपडेट मिलेगी। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।